हाट ब्लॉकेज को दूर करने के लिए कुछ आयरुवेदिक नुसके जिनका इस्तिमाल करके आप अपने हाट को पहली की तरह जवान और निरोग बना सकते हैं आजकल के busy schedule में गलत खानपान की वज़े से और गलत lifestyle की वज़े से हमारे दिल में ब्लॉकेज का खत्रा आम हो गया है हमारा दिल जो 24 घंडे काम में लगा रहता है उसका स्वस्थ होना हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी है तो आईए जानते हैं हार्ट ब्लॉकेज को दूर करने के कुछ घरे लूप चार हार्ट ब्लॉकेज से अपने आपको बचाने के लिए आप लौकी के जूस का सेवन कर सकते हैं लौकी के जूस में कई ऐसे गुण पाय जाते हैं जो हमारे हार्ट को ब्लॉकेज से बचाते हैं आप रोजाना शौच यानि की सुभा टॉलेट जाने के बाद जब पेट एकदम खाली हो जाए तब लौकी के जूस का सेवन कर सकते हैं रोजाना 200-300 ml लौकी के जूस का सेवन करना आपके लिए काफी अच्छा माला जाएगा लेकिन लौकी के जूस का सेवन करने से पहले आपको एक बात का ध्यान रखना बहुत जरूरी है अगर आपको अपने हार्ट को ब्लॉके से बचाना है और आप लॉकी की जूस का प्रियोग कर रहे हैं तो जब भी आप लॉकी का जूस बनाएं तो उसे काट कर खोड़ा सा चक लें अगर लॉकी का टेस्ट कडवा है तो उस लॉकी का जूस ना बनाएं जिसका टेस्स सामानने हो अर्जुन की छाल अर्जुन की छाल आसानी से आज कर पंसारी की दुकान पर मिल जाती है इसलिए अगर आप चाहें तो अर्जुन की छाल का इस्तेमाल करके भी हार्ट ब्लॉकिज को अपने आप से दूर कर सकते हैं तो चमच अरजुन की चाल के पाउडर को एक ग्लास पानी के अंदर मिला कर काढ़ा बनाईए और उसके बाद इसे ठंडा करके खाली पेट सेवन कीजे। ऐसा करने से भी हार्ट की ब्लॉकेज का खत्रा कम होता है। आप चाहें तो लॉकी के जूस और अरजुन की चाल को एक साथ मिक्स करके भी दो से तीन महीनों के लिए सेवन कर सकते हैं। ऐसा करने से भी अगर हार्ट में ब्लॉकेज है वो धीरे-धीरे खुलना शुरू हो जाएगी। तो फ्रेंट्स ये थे कुछ घरे लुपाई जिनका इस्तिमाल करके आप दो से तीन महीने में अपने हार्ट की ब्लॉकेज के खत्रे को कम कर सकते हैं। और जदी ब्लॉकेज है तो उसे धीरे-धीरे खतम कर सकते हैं। इन्हें आजमाईए और अपने व्यूज को हमारे साथ शेर करिए। मेरी व्यूटी और हेलसे रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए।